वेल्कम टू बालाजी स्टाधियादा अभी तक नई तारीक का एलान नहीं हो सका है लेकिन सोसल मीडिया पर कुछ लोग तरह तरह की तारीकें वो लिखकर दावा कर रहे है जैसकि मैंने आपको पताया था पहले भी 29 तारीक करके एक आई थी डेट जो कि पूरी तरीके से फेक थी इसी प्रकार 19 जो जनवरी की डेट की बात की जा रही है वो भी अभी तक पूरी तरह अनुमानता है किसी प्रकार की कोई भी ओफीशल नोटिस जसए वो नहीं आई आगे लिखा हुआ है कि फाला थारीक को परिक्षा होने जा रही है परिच्छा नियामक प्रादिकारी सच्चिव अनिल भूजर चुत्रवेदी ने कहा है कि परिच्छा की नई तारीक अभी तै नहीं है सासन से अनुमती लेकर इसका एलान करेंगे और ये कार जो है वो 25 दिसंबर के बाद सुरू होने की उमीद है क्लियर तरीके से यहां प्वेर आपको इंफॉर्मेशन मिलेगे कि 25 दिसंबर के बाद सुरू होने की उमीद है क्योंकि प्रियाग राज में सुंबार को ही इंटरनेट जो है वो सेवा बहाल हुई है और कुछ दिन प्रदेश के हालात का जायजा लिया जाएगा और संभा हो है कि ये परिच्छा जनवरी महा में ही जो है वो कराई जाएगी यहां से आप समझ सकते हैं कि जनवरी महा में कराई जाएगी और दूसरी चीज की 25 दिसंबर के बाद जो है यहां पर आप कह सकते हैं किसी प्रकार का फैसला जो है वो लिया जाएगा क्यों क्योंकि सोंबार से जो है वहां पर इंटरनेट जो है वो सेवा चलने लगी है तो यही था हमारी आज की निउस में आई होप यह वीडियो आपके लिए हल्पल साबित हुआ हो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरू कीजिएगा नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब जरू कीजिएगा तब तके लिए नमस्कार थैंक्यू पर वाचिंग